हालो फ्रेंड्स वेल्कम बेक टो माई चैनल इन कुकिंग वित रेखा पहाडिया आज मैं आप लोगों की साथ शेयर करने जा रहे हूं नारियल की बर्फी की इंस्टेंट रेसिपी यह मिठाई मिन्टा में बनकर रेडी हो जाती है हो भी कुछ ही इंग्रेडियंट्स के साथ तो इस दिवाली आप मेरी इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राइ कीजिएगा सबसे पहले अगर आप मेरे चैनल पर फर्स टाइम आये हैं तो प्लीज सब्सक्राइब मैं चैनल और प्रेज अबल आइकन ताकि अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके तो आ चिलकी उतार लेने से हमारे नालेल जो है पूरे निकल जाते हैं बिना तूटे एक तूट गया है गलती से तो अब हम इनके चिलकों को या तो पिलर की हल्प से पिल कर लेंगे या फिर ग्रेटर की हल्प से हलकलका सा ग्रेट कर लेंगे ताकि हमारी बर्फी जो है एकदम व जाएंगे चोटे-चोटे से टुकडे करने से हम एक साथ इसे नहीं पीसेंगे हम दो से तीन टर्न में इसे पीसेंगे देखिए इस तरह से हमें पीसना है इसे बिलकुल बारिक अगर आपको ज़रत पड़े तो आप इसके अंदर थोड़ा सा दूद या फिर नारेल का ही पानी इसमें डाल सकते हैं पीसने के लिए लेकिन मैंने इसमें कुछ भी नहीं डाला है इसी तरह से हम सारे नारेल को पीस लिए है और थोड़ा सा नारेल एक से दो चमच मैंने अला कोटोरी में निकाला है यहां पर मैंने एक पींच येलो फूड कलर लिया है और इसे पानी में गूल लिया है अब मैंने यहां पर एक पेन गर्म होने के लिए रख दिया है उसके अंदर सब सब पहलें डालेंगे एक चमच देशी घी जहां सिप एक चमच ही घी लगेगा इसमें अब गी को हम अच्छे से मेल्ट होने देंगे उसके बाद हम इसमें डाल देंगे यह एक कोटोरी फूल भर के फूल क्रीम मिल्क यह 500 ml दूद है या तो आप ml से नाप लीजिए या फिर जिस कटोरी जिस बरतन का मेजर्मेंट लेते हैं वो फूल कटोरी लगबख 500 ml आपको दूद लेना है और उसी कटोरी का आधा बिल्कुल बराबर आधा हमें चीनी लेनी है सेम कटोरी से जिससे कि हमने दूद को मेजर किया था अब यहां पर मैंने लिया है दो इलाइची का पाउडर अब हम इन सब को अच्छे से मिक्स करेंगे और इसमें लगबख एक से दो उबाल आने देंगे हमें इसे बहुत ज़दा भी नहीं उबालना है सिर्फ एक से दो काफी है देखिए इसमें बोईल आ चुका है अब मैं इसके नंदर डालेंगे मिक्स करेंगे हमें गेस का फ्लेम लोटू मीडियम ही रखना है इस मिटाइम में बिल्कुल भी ज़्यादा टाइम नहीं लगता है मुश्किल से 5-10 मिट लगते हैं इसको बनने में हमें इसे बहुत ज़्यादा ड्राइ नहीं करना है एक बार इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है और चार से पांच मिट तक इसे इसे ही चलाना है देखिए हमें इसे चलाते हुए लगबग चार से पांच मिट हो चुके हैं अब हम इसे दो मिट के लिए डगकर पकाएंगे ताकि यह अच्छे से पक जाए और अच्छे से मिक्सर जो है और भी ज़्यादा सॉफ्ट हो गया है अब हम इससे ज़्यादा ड्राइन नहीं करना है यह बिल्कुल रेडी है अब हम गेस का फ्लेम आफ कर देंगे अब हम इस मिक्सर को दो पार्ट में डिवाइड कर लेंगे देखे मैंने प्लेट को अच्छे से गी से ग्रीस कर लिया है आधे पॉर्शन को हम इस प्लेट के अंदर ले लेंगे यह बिल्कुल ऑप्शनल है मैंने यह आप पर दो कलर देने के लिए ऐसा किया है आदे मिक्सर के अंदर हम यह यह यहलो फूट कलर डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे अगर आप इसे इसकिप करना चाहे तो भी कर सकते हैं पूरी मिठाई को आप से वाइट कलर ही दे सकते हैं यह देखिए मैंने फूट कलर को अच्छे से मिक्स कर लिया है और आधा पार्ट मैंने इसमें निकाल लिया था अब हम इसे अच्छे से फ्लेट कर लेंगे इस पे चुला या हाथ के हल्प से यह देखिए मैंने इसे अच्छे से सैट कर लिया है आप शेप इसे जो चाहें वह दे सकते हैं अब हम इसके ऊपर यह यह लो वाला मिक्सर डाल देंगे और इसे भी सेम ऐसे ही अच्छे से फ्लेट करते हुए सैट कर लेंगे अगर आपको इस पे चुला की हल्प से प्रॉब्लम आ रही है तो आप यह सब हाथ से भी कर सकते हैं यह देखिए मैंने इसमें हाथ के हल्प ली थी अब मैंने इस नाइप को घी से अच्छे से ग्रीस कर लिया है और अब हम इसे चोटे चोटे पीसे में कट कर लेंगे यह देखिए हमारी मिठाई बनकर बिल्कुल रेडी है अब इसके उपर हम डाल देंगे थोड़ा सा कोकोनट पाउडर जूकि हमने अलग से निकाल के रखा हुआ था अब हम इस कोकोनट पाउडर को भी अच्छे से स्पेचुला की हल्प से दवा देंगे थोड़ा प्रेस कर देंगे ताकि यह अच्छे से इसके उपर चिपक जाए साइट हो जाए वाव यह देखिए हमारी डिलिशियस इंस्टेंड बर्फी बनकर बिल्कुल रेडी है तो इस दिवाली आप मेरे सेसिपी को जरूर से ट्राइ कीजिए गा यह मिंटा में बनकर रेडी हो जाती है और खाने में बहुत ही ज्यादा टेस्टी लगती है आप देखिए इसका टेक्च्चर यह बहुत ही ज़दा सॉफ्ट है आप इस दिवाली मेरे इस खोपरा पाक या ताजा नारेल की मिठाई या नारेल की बर्फी की रेसिपी को जरूर से ट्राइ कीजिएगा अगर आपको मेरे रेसिपी पसंद आई हो प्लीज मेरे इस वीडियो को ज्यादा स्यादा लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा बहुत जल्द मिलूंगे आपसे अगली रेसिपी किसाद तब तक के लिए, बाई, थेंक यू,